Hello everyone, once again welcome to our channel Vidya's Masti ki Pathshala. तो बच्चों, हम लोगों ने लास्ट लेक्चर में क्या देखा था? हम लोगों ने लास्ट लेक्चर में हमारा सेट चैप्टर का problem set 1 स्टार्ट कर दिया था, बराबर है। जो आपका पार्ट 1 था, problem set पार्ट 1, उसमें हम लोगों ने कुछ क्वेश्चन कर लिए थे। जैसे कि हम लोगों का फर्स्ट क्वेश्चन हो गया था, फिर उसके बाद हमारे सेकंड क्वेश्चन भी हो गया था, ठीक है। उसके बाद हमारे थर्ड क्वेश्चन, फोर्थ क्वेश्चन, ये दोनों क्या थे, वर्ड प्रॉब्लम थे, तो वो हम इस लेक्चर में लेने वाले हैं, बराबर है। ये चीज़ मैंने बता चुकी हूँ लास्ट लेक्चर में, ठीक है। ये अभी सॉल्व करेंगे। हम लोगों ने फिफ्थ भी देख लिया था, सिक्स भी हम लोगों ने वर्ड प्रॉब्लम इस लेक्चर के लिए रखा था। Then उसके बाद हम लोगों ने सेवन देख लिया था और उसके बाद अभी हमें 8 से देखना है, ठीक है। तो हमारे कौन कौन से रह गए हैं, 3, 4 और उसके बाद 6 और उसके बाद 8 से हम लोग सॉल्व ही करने वाले हैं, ठीक है। तो अभी सबसे पहले हम लोग 3 से देख लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या बोला गया है बच्चों आप लोगों को, मैं यहाँ पर आंसर लिख लेती हूँ। आउट ऑफ 100%, कितने परसेंट है आपके पास, 100% है, 100% है एक ग्रुप में, उसमें से 72% speak English and 43% speak French, ठीक है। तो उसमें 100% एटलीस्ट वन, दो में से कोई तो एक लैंग्वेज बोलते ही होंगे, बराबर है। तो यहाँ पर दिया है। Then हमें क्या निकालना है, how many speak only English, only French and who only both, बराबर है, जो दोनों बोलते हैं ये हमें निकालना है। तो अभी हम लोग फाइंड क्या करेंगे, सबसे पहले हम ई और क्या फ्रेंच को लिख लेते हैं, इंग्लिश और फ्रेंच को लिख लेते हैं। क्या लिखेंगे सबसे पहले, हमें कितना टोटल पर्सन लिखेंगे। सबसे पहले हमें क्या दिया है, टोटल पर्सन दिए हैं, बराबर है। टोटल पर्सन हमें कितने दिए हैं, टोटल पर्सन को हम क्या करेंगे, कॉमा देके नंबर ऑफ यूनिवर्स, तो इसको हम लोग 72 देंगे, बराबर है। नहीं सॉरी 100 है, ये कितने दिए हैं आपको, 100 दिए हैं, तो हम लोग इसको 100 लिख लेंगे। लिख लिया मैंने 100। उसके बाद मैं क्या लिखूंगी, पर्सन स्पीक इंग्लिश, यहाँ पर मैं लिखूंगी person speak English, person speak English, number of E लिखूंगी मैं, इंग्लिश को ई लिख रही हूँ, ठीक है, 72। उसके बाद पर्सन स्पीक फ्रेंच, ये लिखूंगी, क्या लिखूंगी, पर्सन स्पीक फ्रेंच, तो नंबर ऑफ यफ लिखूंगी इसको, क्योंकि फ्रेंच यफ से स्टार्ट होता है इसलिए इसको मैं लिखूंगी 43। अभी हमें क्या करना है, दोनों में कोई भी सिर्फ इंग्लिश और सिर्फ फ्रेंच बोलने वाले और दोनों बोलने वाले निकालने हैं, बराबर है।
तो बच्चों यहाँ पर देखो मुझे टोटल यूनिवर्स दिया है, मतलब अगर मेरा ये यूनिवर्स है, इसमें यूनिवर्स ये इंग्लिश वाले हैं और ये वाले फ्रेंच वाले हैं, ठीक है। ये इंग्लिश वाले बोला मैंने, ये फ्रेंच वाले, तो ये कितना दिया है 72 और ये कितना दिया है 43। तो अभी और यूनिवर्स कितना दिया है आपको 100 दिया है। तो मैं सबसे पहले क्या निकाल लूँगी, ये देखो यहाँ पर मैं क्या निकाल सकती हूँ, सिर्फ इंग्लिश वाले निकाल सकती हूँ। कैसे निकाल सकती हूँ, ये देखो मैं क्या करूँगी, 100 हमें टोटल यूनिवर्स दिया है, बराबर है। अगर इस यूनिवर्स में से मैं सिर्फ ये 43 को निकाल लूँगी तो मुझे ये मिल जाएगा 72, मतलब सिर्फ इंग्लिश वाले मिल जाएंगे। देखो हम लोग इसको कैसे लिखेंगे सबसे पहले समझते हैं, ठीक है, फिर आपको धीरे धीरे समझ में आएगा। फिर हम लोग यहाँ पर क्या लिखेंगे, ओनली इंग्लिश। अभी ओनली इंग्लिश के लिए हम लोग क्या करेंगे बच्चों, हमारे पास टोटल कितना दिया है, नंबर ऑफ यूनिवर्स 100 दिया है, बराबर है। तो हम लोग यहाँ पर क्या लिखेंगे, just one minute, number of universe, number of universe minus number of French. अगर हम लोग यूनिवर्स में से फ्रेंच को माइनस कर लेंगे तो हमें पूरे बचे हुए इंग्लिश मिल जाएंगे, ठीक है। तो कैसे करेंगे, देखो ओनली इंग्लिश, सिर्फ इंग्लिश, तो ये देखो ये क्या करेंगे, नंबर ऑफ यूनिवर्स कितना है हमारे पास 100 माइनस फ्रेंच कितना है 43, तो कितने बचे 57। तो 57 लोग ऐसे हैं जो सिर्फ इंग्लिश बोलते हैं, ठीक है। ये जो 72 दिया है ये मिक्सचर है, कहीं यहाँ पर मिक्स भी है, कुछ लोग मिक्स भी है, इसलिए मैंने सिर्फ क्या निकाला अभी, यहाँ पर मैंने निकाला अभी सिर्फ इंग्लिश। वैसे ही हम लोग फ्रेंच भी निकाल सकते हैं, कैसे, only French is equals to number of universe minus number of English. अभी मैं इंग्लिश को माइनस कर लूँगी तो 100 माइनस इंग्लिश कितना है 72, तो मुझे कितना मिल जाएगा बच्चों 20, 20 कितना मिल जाएगा 8 मिल जाएगा। तो ये सिर्फ क्या हो जाएगा, फ्रेंच हो जाएंगे, ठीक है। हम इतना समझ गए। अभी हम लोग क्या करेंगे, दोनों दोनों बोलेंगे, तो दोनों मतलब उसका इंटरसेक्शन हो जाएगा, जो चीज़ कॉमन हो जाएगी, बराबर है। इंटरसेक्शन ले लेंगे किसका, इंग्लिश और फ्रेंच का, तो हम उसको भी लिखेंगे कैसे बच्चों, यहाँ पर लिखते हैं। देखो मैं क्या लिखूंगी, वो हमारा फॉर्मूला पता है ना हमें, कौन सा फॉर्मूला पता है। चलो सबसे पहले इंटरसेक्शन निकाल लेते हैं। इंटरसेक्शन मतलब इंग्लिश और फ्रेंच में जो कॉमन है वो, तो इंग्लिश और फ्रेंच में कॉमन कैसे मिलेंगे हमें, ये निकालना है हमें, इंग्लिश और फ्रेंच में कॉमन कैसे है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले number of E union F, मतलब दोनों का यूनिवर्स is equals to, ठीक है, is equals to मुझे क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर मुझे क्या करना पड़ेगा बच्चों, हमारा फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। तो यहाँ पर फॉर्मूला क्या है आगे, number of E plus number of F, ये ए बी के फॉर्म में भी आप लिख सकते हो। मैंने ई और एफ नाम दिया है इसलिए मैं ई और एफ के नाम के हिसाब से जा रही हूँ, ठीक है। ये लिख देंगे, बराबर है। लेकिन हम जानते हैं यूनिवर्स हमें कितना दिया है, 100 दिया है, 100%। फिर नंबर ऑफ ई कितना दिया है, सिर्फ ई कितना दिया है हमें, ई देखो 72, ठीक है, ये 72 और ये 43 है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग 72 और यहाँ पर ये 43 लिख लेंगे, minus number of E intersection F, ये हमें निकालना है, बराबर है, हाँ कि ना, ये हमें निकालना है। तो यहाँ पर प्लस है बच्चों, ठीक है। फिर इसको हम इसको इस चीज़ को इस साइड लेके जाएंगे और इस 100 को इस साइड लेके आएंगे, बराबर है, हाँ कि ना। तो अभी हम आगे देखते हैं, जस्ट 1 मिनट। हाँ, तो number of E intersection F is equals to 72 plus 43 कितना होता है 115, माइनस अगर मैंने 100 कर दिया तो मुझे कितना मिल जाएगा 15। 15 लोग ऐसे हैं जो दोनों चीज़ें बोलते हैं, ठीक है। तो अभी हम लोगों ने निकाले कैसे बच्चों, देखो सबसे पहले हम लोगों ने टोटल पर्सन निकाल लिए, उसके बाद जो सिर्फ इंग्लिश बोलते हैं जो गिवन है हमें वो 72 और जो फ्रेंच बोलते हैं वो 43, बराबर है। तो इनमें कुछ मिक्सचर भी है, ठीक है, जो दोनों बोल सकते हैं, तो हमें वो निकालना है। तो मैंने सिर्फ इंग्लिश के लिए क्या किया, यूनिवर्स में से फ्रेंच को माइनस कर लिया तो मुझे क्या मिल जाएगा, ये मिल जाएगा, ठीक है, ओनली इंग्लिश। और अगर मैंने यूनिवर्स में से इंग्लिश को माइनस किया तो मुझे क्या मिल जाएगा बच्चों, मुझे क्या मिल जाएगा यहाँ पर फ्रेंच मिल जाएगा, मिल गया। फिर उसके बाद मुझे चाहिए दोनों, दोनों हम लोग किस फॉर्मूले से निकाल सकते हैं, ये इस फॉर्मूले से निकाल सकते हैं, बराबर है, कौन से, ये वाले फॉर्मूले से। तो इसमें हम लोगों ने हमारी वैल्यूज पुट कर ली और हमें हमारा लास्ट वाला आंसर क्या मिल जाएगा, number of E intersection F is equals to 15। मतलब क्या, लास्ट में आप लोग सेंटेंस क्या लिख सकते हो, कितने, 15 students speak English and French both, sorry student नहीं है पर्सन है। सो यहाँ पर लिखेंगे 15 person speak English and French both, ठीक है, ये लिख सकते हो। वैसे ही आप लोग यहाँ पर भी लिख सकते हो, ओनली इंग्लिश के लिए आप ये सेंटेंस लिख सकते हो, कौन सा कितना, यहाँ पर 57 स्पीक ओनली इंग्लिश एंड यहाँ पर 28 ओनली स्पीक फ्रेंच, ठीक है। तो यहाँ पर समझ में आ गया थर्ड क्वेश्चन। वैसे ही अभी हमारा फोर्थ क्वेश्चन देखेंगे। तो बच्चों यहाँ पर देखो क्या किया है, 70 were trees were planted by Parth. Parth ने कितने किए है, 70, 90 ट्रीज प्रज्ञा ने किए हैं, ठीक है, और 25 दोनों ने मिलके किए। तो हमें क्या करना है, plant how many trees were planted by, दोनों ने मिलकर कितने, मतलब दोनों का यूनिवर्स निकालना है हमें। तो हम लोग ये सबसे पहले क्या करेंगे इसके लिए, चलो तो इसके लिए हम लोग हमारी थ्योरी लिख लेते हैं। यहाँ पर लिखेंगे trees planted by Parth, trees planted by Parth, ठीक है। तो हम क्या लिखेंगे, इसको ए लिख लेते हैं, ठीक है। So number of A is equals to कितना है बच्चों यहाँ पर 70, ठीक है। वैसे ही trees planted by Pragya, Pragya कितने, number of B is equals to 90, ठीक है। और दोनों ने मिलकर मतलब वो क्या होता है आपका इंटरसेक्शन होता है, बराबर है, कॉमन चीज़। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे trees planted by both. क्या लिख सकते हैं, number of A intersection B is equals to कितना दिया है 25। अभी हमें निकालना क्या है बच्चों, दोनों का यूनिवर्स निकालना है, दोनों ने कितने टोटल लगाए, बराबर है। तो हमारे पास फॉर्मूला आ जाएगा, यहाँ पर हम लोग लिख सकते हैं number of A union B is equals to number of A plus number of B minus number of A intersection B, बराबर है। फिर हम लोग इसमें वैल्यू पुट कर लेंगे, number of A union B तो हमें निकालना ही है, इसमें कितना आ जाएगा 70 प्लस 90 माइनस 25, तो क्या बचेगा बच्चों, यहाँ पर मैं आगे लिखती हूँ, यहाँ पर 70 प्लस 90 किया तो मेरा 160 आ जाता है और उसमें से 25 गए तो मुझे कितना मिलेगा, number of A union B, मतलब दोनों ने मिलकर जो टोटल प्लांट लगाया वो कितने होंगे यहाँ पर 135। ओके, क्या मिलेंगे हमें बच्चों 135। तो मैं यहाँ पर एक लास्ट वाली लाइन भी लिख सकती हूँ, ठीक है, कौन से 135 trees were planted by both, ये हम लोग लास्ट में एक लाइन लिख लेंगे, समझ गए। सबसे पहले हम लोगों ने जो गिवन है वो लिख दिया, उसके बाद हम लोगों ने वो फॉर्मूला लगाया और सिंपल में हम लोगों ने क्या किया बच्चों, सिंपल में यहाँ पर हम लोगों ने हमारा आंसर लिख लिया, ठीक है। फिर अभी हम लोग इसके आगे चलते हैं, ठीक है। फिफ्थ क्वेश्चन हम लोगों ने लास्ट में देख लिया था, अभी सिक्स्थ क्वेश्चन देखते हैं। सिक्स्थ क्वेश्चन भी बहुत ही इजी है, थोड़ा सा आप लोगों को लेंदी लगेगा क्योंकि उसमें स्टेप थोड़ी सी एक एक्स्ट्रा है, बाकी कुछ नहीं है, ठीक है। ये देखो अभी हम लोग इसमें क्या करेंगे, सबसे पहले एक क्लास 8 है, सॉरी एक क्लास है जिसमें 8 स्टूडेंट है, 28 में से 8 स्टूडेंट के फैमिली में कितने डॉग ये वाला पेट है और 6 स्टूडेंट ऐसे हैं जिनकी कैट पेट है घर में, ठीक है, और 10 ऐसे स्टूडेंट हैं जिनके पास दोनों हैं। और अभी हमें क्या निकालना है, ऐसे स्टूडेंट निकालना है जिनके पास दोनों नहीं है, जिनको दोनों पसंद नहीं है, दोनों घर में नहीं है, ऐसे, या उनकी फैमिलीज़ को भी पसंद नहीं है तो भी हम लोग रख नहीं सकते, क्योंकि अगर आपको पसंद होगा पेट लेकिन आपकी मम्मी को पसंद नहीं होगा तो वो बिल्कुल मना कर देगी, बराबर है, हाँ कि ना। तो वैसे ही जिनके पास नहीं है हमें वो निकालना है, तो हम कैसे निकालेंगे, हम अभी शुरुआत करेंगे टोटल कितने स्टूडेंट है, एक जस्ट 1 मिनट, टोटल कितने कितने स्टूडेंट है बच्चों आपके पास, टोटल 28 स्टूडेंट है, बराबर है। सो हम लोग लिखेंगे टोटल स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स दिया है क्या, जस्ट 1 मिनट हम लोग चेक कर लेते हैं एक बार बुक में। आपको स्टूडेंट्स ही दिया है, टोटल स्टूडेंट्स आपको कितने दिया है, 28 ही दिया है। Total students number of universe से हम लोग इसको दिखाएंगे 28, ओके, ये ठीक है। और उसके बाद डॉग जिनका पेट है, ठीक है, डॉग को हम लोग डी लिखेंगे। सो यहाँ पर लिखेंगे स्टूडेंट्स Students have pet dog, ठीक है, जिनके पास डॉग है तो हम लोग इसको नंबर ऑफ डी लिखेंगे। कितने हैं आपके पास? 2, 8 ऐसे स्टूडेंट है, ठीक है। उसके बाद students have pet cat, number of C लिखेंगे। ये कितना दिया है आपको? 6 दिया है, और 10 ऐसे हैं जो दोनों हैं, तो हम लोग क्या करेंगे? Students have both cat and dog. So यहाँ पर लिखेंगे number of D intersection C is equals to 10। तो अभी हम निकालना क्या है, जिनके पास दोनों नहीं है, बराबर है। तो हम अभी निकालेंगे कैसे, देखो मैं यहाँ पर एक वेन डायग्राम भी बना लेती हूँ आपके लिए, आपको आसानी होगी और समझने के लिए आसानी होगी। ये देखो यहाँ पर एक हम लोग ये अगर निकाला हम लोगों ने, और यहाँ पर दो सर्कल निकाल लेते हैं, ठीक है, जस्ट 1 मिनट। हाँ तो देखो एक यहाँ पर एक क्या है, डॉग है, अरे जस्ट 1 मिनट, हम लोगों ने पेंसिल नहीं ली। हाँ तो यहाँ पर क्या है, एक डॉग है और एक कैट है। तो डॉग कितना बोला इन लोगों ने, डॉग बोले हैं आपके पास 8 और कैट कितनी है, 6 है, और दोनों को मिलाकर अगर कॉमन भी दिए है हमें 10, ठीक है, 10 हमें कॉमन दिया है। तो अभी हमें निकालना क्या है, जो बचे हुए यहाँ पर जो लोग रहेंगे जिनके पास दोनों नहीं है, और यूनिवर्स आपको 28 दिया है, लेकिन ये जो बचे हुए बीच में है जिनके पास दोनों नहीं है वो आपको निकालना है। तो अभी हम लोग स्टेप बाय स्टेप लिखेंगे, ठीक है, आप लोग समझने की कोशिश करो वहाँ पर, ठीक है। हम लोगों ने उतना लिख लिया। अभी सिर्फ डॉग जिनके पास है, ठीक है, तो वो कौन से होंगे, देखो बच्चों सिर्फ डॉग जिनके पास है सिर्फ ये 8 नहीं होंगे, इनके कुछ ये देखो दोनों में कॉमन भी चीज़ है, 8 + 10 या 10 में भी इनके डॉग है कुछ, बराबर है, और इस 10 में कुछ कैट भी है, तो इनकी हमें एडिशन करनी पड़ेगी। तो हम कैसे लिखेंगे, देखो यहाँ पर आपको समझ में आएगा। Total dog only dog, total dog only, total dog only हम लोग कैसे निकालेंगे, नंबर ऑफ डी जो हमें दिया है डॉग कितने स्टूडेंट के पास है 8, लेकिन जो इंटरसेक्शन है वो कितना है 10, बराबर है, 10 दिया है क्योंकि वो हमें क्या है इंटरसेक्शन है, तो वो टोटल डॉग कितने हो गए 18। वैसे ही total cat only, total cat हम लोगों ने कंसिडर किया है तो C 6 + 10 is equals to 16 हो जाएंगे। समझ गए आप लोग, ये समझ गए। हमें क्या निकालना है, सबसे पहले हम लोग इसका यूनियन निकाल लेंगे, फिर यूनियन को यूनिवर्स में से माइनस कर लेंगे तो हमें बीच में जो रहे हैं उनके वैल्यू मिल जाएगी, ठीक है। तो देखो हम सबसे पहले हमारा फॉर्मूला लगा लेंगे, number of dog universe cat is equals to number of dog plus number of cat minus number of dog और इंटरसेक्शन कैट। तो ये हमें यूनिवर्स तो निकालना है। टोटल डॉग हम लोगों ने कितना फाइंड किए, 18 प्लस 16 माइनस दोनों का मिलाकर 10 दिया है, तो यहाँ पर हमारा आंसर आ जाएगा 24। तो number of dog universe cat दोनों को मिलाकर कितना दिया है 24, लेकिन हमें यूनिवर्स में कितना दिया है 20, यहाँ पर 28 दिया है, और ये इन डी और सी का एडिशन कितना आ गया 24। तो हम लोग अगर यूनिवर्स में से ये निकाल लेंगे डी और सी के एडिशन, तो हमें ये बीच में मिल जाएगा। ये जो रास्ता है यहाँ पर, ये जो खुला हुआ है यहाँ पर कोई भी नहीं डॉग रहेगा ना कैट रहेगी, उनकी वैल्यू मिल जाएगी। तो हम लोग लास्ट में क्या लिखेंगे, number of universe minus number of dog union C is equals to 28 आपको दिया है, उसमें 24 चले गए तो कितना मिल गया 4। तो लास्ट में आप क्या लिखोगे, कौन से लास्ट वाली लाइन लिख लो, how many students do not have dog और कैट एज their pet animal, बराबर है। तो हम लोग लिखेंगे 4 students do not have dog और कैट एज पेट एनिमल। ठीक है, ये आप लास्ट में एक लाइन लिख लेना। समझ गए हम लोगों ने क्या किया, हम लोगों ने सबसे पहले डॉग और कैट के लिए और यूनिवर्स के लिए जो दिया है वो निकाल लिया। उसके बाद हम लोगों को उनका इंटरसेक्शन भी दिया है, उनमें जो दोनों में है वो भी हमें दिया है। फिर हम लोगों ने क्या किया, टोटल डॉग निकाले, टोटल कैट निकाले, फिर उनको हमारे फॉर्मूले में पुट किया और हम लोगों ने उनका यूनियन निकाला और उन यूनियन को यूनिवर्स के साथ माइनस कर लिया। समझ गए ना बच्चों आप लोग। अभी हम हमारा 7 तो हम लोगों ने लास्ट टाइम कर लिया था, अभी हम हमारा 8 प्रॉब्लम करेंगे। तो देखो बच्चों, यहाँ पर आपको क्वाड्रिलेटरल दिया है, रोम्बस दिया है, स्क्वायर दिया है, रेक्टेंगल दिया है, पैरेललोग्राम दिया है, बराबर है। तो आप लोगों को पैरेललोग्राम पता होगा, पैरेललोग्राम ऐसे कुछ तो भी होता है, बराबर है, ठीक है। फिर क्वाड्रिलेटरल कैसे होता है आपका, क्वाड्रिलेटरल निकाल लो आप लोग, ठीक है। उसके बाद आपको निकालना है रोम्बस निकालना है, ठीक है। रोम्बस कैसे होता है ये निकाल लो, ऐसे कुछ तो भी होता है रोम्बस। उसके बाद स्क्वायर और उसके बाद रेक्टेंगल, ठीक है। तो हमेशा याद रखना, जो जिसमें चार साइड होंगी वो हमेशा पैरेललोग्राम के जैसा ही होगा। तो ये हमेशा बाकी के जो आपके बाकी जो स्टेटमेंट है वो हमेशा किससे रिलेटेड रहेंगे, क्वाड्रिलेटरल से रिलेटेड रहेंगे, ठीक है। वो पैरेललोग्राम हो या कोई भी हो, वो किससे रिलेटेड होगा, हमेशा क्वाड्रिलेटरल, क्योंकि जिसमें चार साइड आ जाएगी वो क्या हो जाएगा, क्वाड्रिलेटरल हो जाएगा, ठीक है। समझ रहे हो इतनी बात को, ओके। फिर उसके बाद यहाँ पर क्या दिया है, रेक्टेंगल भी दिया है, स्क्वायर भी दिया है, बराबर है। तो स्क्वायर अगर है तो वो पैरेललोग्राम होगा ही, ठीक है। स्क्वायर है तो वो पैरेललोग्राम होगा ही, ठीक है। स्क्वायर हमेशा पैरेललोग्राम में से ही आता है। स्क्वायर कहाँ से आता है बच्चों, पैरेललोग्राम में से ही आता है। उसके बाद कैसे होता है पैरेललोग्राम, ऐसे कुछ तो भी होता है, ऐसे पैरेललोग्राम होता है, बराबर है, हाँ कि ना, ठीक है। तो उसके बाद आपका जो स्क्वायर है वो आपका पैरेललोग्राम हो जाएगा, उसके बाद आपका रेक्टेंगल भी हो जाएगा, क्योंकि देखो इस रेक्टेंगल में दो स्क्वायर भी छुपे हुए हैं, तो वो स्क्वायर से भी रिलेटेड हो जाएगा। उसके बाद आपका जो स्क्वायर है वो पैरेललोग्राम से हो गया, क्वाड्रिलेटरल से हो गया। उसके बाद आपका we rectangle rhombus से भी होता है इक्वल, किसके इक्वल होता है, रोम्बस हमारे रेक्टेंगल के इक्वल होता है। तो चलो मैं इसके सीधा सीधा यहाँ पर आपको क्या लिख के देती हूँ, यहाँ पर इनके रिलेशन लिख के देती हूँ, आपको तभी समझ में आएगा, क्योंकि मैं यहाँ पर कितने भी बड़बड़ करूँगी तभी आपको समझ में नहीं आएगा जब तक मैं यहाँ पर लिखूंगी नहीं। सबसे पहले स्क्वायर, स्क्वायर ये किसका सेट है बच्चों, एक्स का सेट है, मतलब यहाँ पर क्वाड्रिलेटरल का सेट है। उसके बाद यहाँ पर जो आपका वी है रेक्टेंगल, वो भी किसका सेट है बच्चों, यहाँ पर आपका क्वाड्रिलेटरल का सेट है। उसके बाद आपका यस हो गया, वी हो गया, वाई भी आपका किसका, उसके बाद यस आपका सेट किसका है, सेट आपका हो जाएगा एक्स का, यस वाला, ठीक है। मैंने ये दोबारा लिख लिया शायद गलती से, ठीक है। उसके बाद टी, टी जो है आपका वो भी किसका सबसेट है, एक्स का सबसेट है। उसके बाद यस जो है वो भी सबसेट है आपका वाई का, यस कौन सा है, मतलब ये आपका वाई का सबसेट है, ठीक है। ये लोग आप लोग अच्छे से दिमाग लगा के पढ़ोगे तो ये भी आपको आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद यस आपका सबसेट हो जाएगा, टी के साथ भी हो जाएगा, क्योंकि स्क्वायर हमेशा किस में आ जाता है, पैरेललोग्राम में आ जाता है, बराबर है। वैसे ही रेक्टेंगल, रेक्टेंगल भी आपका पैरेललोग्राम में आ जाता है। So V is also belongs to T. वैसे ही वाई, वाई क्या है, रोम्बस, रोम्बस की भी बिलोंग करता है पैरेललोग्राम से, मतलब सारे जो एलिमेंट्स है वो क्वाड्रिलेटरल और पैरेललोग्राम से रिलेट होते हैं, ठीक है, बराबर है। जो सारे है ना वो क्वाड्रिलेटरल और पैरेललोग्राम से रिलेशन रखते हैं, ठीक है। तो चलो अभी हम आगे देखते हैं। अगर आपको डाउट होगा उसमें तो आप लोग मुझसे फिर कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, मैं उसको अच्छे से फिर बेसिक क्लास में ले लूँगी या आपके डाउट क्लास में भी सॉल्व कर दूँगी, ओके। तो यहाँ पर क्या बोला है, if M is any set, M क्या है, अगर कोई भी एक यम सेट है, ठीक है, आपके पास यम नाम का कोई सेट है तो आपको ये दो निकालना है, M intersection psi and M union psi। तो कैसे निकालेंगे, अभी हम लोग पहले कंसिडर कर लेते हैं। Let consider M is equals to, मैंने एक सेट कंसिडर किया 1 2 3 का, ठीक है, ओके। और साई जो सेट है वो आपका क्या है, Null set है, क्योंकि उसमें कोई खाली है, बिल्कुल कोई एलिमेंट है ही नहीं। सो सबसे पहले हम लोग क्या निकालेंगे, यम यूनियन साई। तो बच्चों देखो यम क्या है आपका, यम है ये 1 2 1 2 3 और साई क्या है जिसमें कोई एलिमेंट है ही नहीं। तो जब हम लोग यूनियन निकालेंगे तो हम लोग क्या करते हैं, दोनों की एडिशन करके लिखते हैं। तो मैं यम का तो एलिमेंट लिख लूँगी, पर इस साई में कोई है नहीं तो इसको यहीं पर क्लोज कर दूँगी। तो आप देख सकते हो बच्चों यहाँ पर आपका जो यम यूनियन साई आया है, यम यूनियन Null set आया है वो क्या है, ये 1 2 3 आया, तो ये 1 2 3 किसके बराबर है, यम के बराबर है। मतलब यम यम यूनियन साई ये किसके बराबर हो गया बच्चों, यम यम यूनियन साई ये यम के बराबर हो गया, बराबर है। ठीक है, तो मैं यहाँ पर लिख भी सकती हूँ M union psi is equals to M। ठीक है, वैसे ही हम लोग सेकंड सॉल्व करेंगे। बी क्या है, यम इंटरसेक्शन साई, तो यम यम और यन साई में क्या कॉमन है, कुछ कॉमन है ही नहीं, तो ये खाली हो जाएगा और खाली सेट है, मतलब खाली सेट हमें क्या गिवन दिया है, साई, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, साई आ जाएगा। मतलब यम इंटरसेक्शन साई हमें क्या मिल जाएगा बच्चों, साई मिल जाएगा। क्यों मिलेगा, क्योंकि उसमें बिल्कुल जीरो वैल्यू आ गई, तो और जीरो वैल्यू हमारे किस में आ गई आती थी, साई में आती थी, तो हम लोगों को वो क्या हो गया, एक जैसा हो गया। ठीक है, समझ गए। तो यहाँ पर आपका 9th problem भी खत्म हो गया। अभी टेंथ में क्या लिखना है आपको बच्चों, देखो आपको ये एक यूनिवर्सल सेट दिया है ए बी और उसमें कुछ इंटरसेक्शन भी दिया है, आपको वो वेन डायग्राम देखनी है और सिर्फ आपको उसमें क्या लिखना है, आपको जो गिवन में पूछा गया है वो हमें फाइंड में पूछा गया है वो हमें लिखना है। ठीक है, सबसे पहले हमें क्या पूछा है, यूनिवर्सल सेट, तो मैं अभी वो यूनिवर्सल सेट यहाँ से स्टार्ट करती हूँ। ठीक है, यूनिवर्सल सेट देखते हैं सबसे पहले। देखो यूनिवर्सल में पूरे आ जाएंगे, सो 1 2 3 4 5 6 नहीं है यहाँ पर, 7 8 9 10 11 और 13 12 भी नहीं है। ठीक है, तो चलो अभी हम लोग एक एक लिखते हैं। ठीक है, जो हमें मिल गए वो हम सब एक एक लिखते हैं। कौन सा मिल गया, 1 मिल गया, 2 मिल गया, 3 4 5 6 नहीं है बच्चों, 7 8 9 10 11 और 12 नहीं है, 13। तो यहाँ पर आपको क्या मिल गया आपका यूनिवर्सल सेट। उसके बाद ए निकालना है, ए सेट निकालना है, सिर्फ ए सेट। ए सेट में कौन कौन से है, ये पूरा आ जाएगा 1 1 2 3 5 1 2 3 5 और 7, ये क्या आ जाएगा आपका ए में आ जाएगा, बराबर है। उसके बाद क्या निकालना है आपको, बी वाला निकालना है। तो बी वाला देखो बच्चों, यहाँ पर अभी हम लोग बी वाला निकालेंगे। बी में क्या है बच्चों, ये देखो ये बी वाला इतना है, तो उसमें क्या है 1 5 8 9 10, बराबर है। ये आपका आ जाएगा बी में। ठीक है, ए भी मिल गया, बी भी मिल गया। अभी हमें क्या निकालना है उसके बाद ए यूनियन बी। तो देखो ए यूनियन बी दोनों का मिक्सचर लेना है। तो देखो इसमें और इसमें, ये वाले और ये वाले बॉक्स में कौन कौन से सेम है, 1 फिर 2 फिर 3, सेम नहीं पूरे ही लिखने हैं हमें। ठीक है, 1 2 3 5 7 8 9 10, तो ये आ जाएंगे आपके ए यूनियन बी। वैसे ही हमें निकालना क्या है बच्चों आखिरी में, ए इंटरसेक्शन बी। तो अभी हम लोग यहाँ पर ए इंटरसेक्शन बी लिखेंगे जो दोनों में कॉमन होगा। तो ए और बी में इसमें और इसमें कॉमन क्या दिख रहा है आपको, 1 है 1 है, फिर 2 इधर है लेकिन 2 इधर नहीं है, 3 भी नहीं है, 5 है, उसके बाद 7 इधर है इधर नहीं है, पर बाकी के तो है ही नहीं। तो यहाँ पर हमें 1 और 5 क्या मिल गया, कॉमन मिल गया, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे ए इंटरसेक्शन बी भी हमें मिल गया। ओके, इतना समझ गए। तो यहाँ पर आपका 10th question भी खत्म हो गया। फिर उसके बाद 11 कुछ नहीं, आपको कुछ गिवन दिया है वैल्यू, आपको सिर्फ यूनियन की फाइंड करनी है। सो we know, हम लोग क्या जानते हैं, यहाँ पर हम लोग लिख सकते हैं we know, कौन सा फॉर्मूला जानते हैं, A union B is equals to A plus number of B minus number of A intersection B, ठीक है। तो ए यूनियन बी हमें निकालना है, ए की वैल्यू है 7 प्लस बी की वैल्यू है 13, इंटरसेक्शन की वैल्यू है 4। फिर 7 और 13 कितना होता है, 20 माइनस 4 कितना मिल गया बच्चों, 16। तो हमें यहाँ पर लास्ट में क्या मिलेगा, number of A union B is equals to 16। समझ गए। तो यहाँ पर हमें हमारा लास्ट वाला 11th वाला भी आंसर मिल गया। ओके, यहाँ पर आपकी एक्सरसाइज ख़त्म हो जाती है। अभी देखो यहाँ पर आपको एक छोटी सी एक्टिविटी दी है, वो भी सॉल्व कर ही लेते हैं लगे हाथ, ठीक है। फिर यहाँ पर आपका पूरा चैप्टर ही ख़त्म क्लोज हो जाएगा। आपको कुछ दिया है, ए बी और यूनिवर्सल सेट दिया है, आपको सिर्फ यहाँ पर कुछ सेट लिखने हैं। तो ए डैश में क्या लिखोगे आप, देखो यहाँ पर 1 है, 11 है, 13 है, तो ये आपको यूनिवर्सल सेट में हटा देना है। कौन सा, 1, 11 और 13, बाकी बचे हुए आपके ए डैश में आएंगे, बराबर है। समझ गए आपका आंसर। फिर वैसे ही बी डैश निकालो, बी डैश क्या होगा, बी में जो है मतलब कौन सा है, 8 है, 5 है, 10 है, 11 है, 15 है, जो बचे हैं 1, 3, 12, 13, ये क्या आ जाएंगे आपके बी, क्या है, बी डैश में आ जाएंगे, बराबर है। वैसे ही आपका ए इंटरसेक्शन बी, ए और बी में कॉमन क्या है आपको दिख रहा है, 11 दिख रहा है मुझे, सिर्फ 11, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा 11। वैसे ही ए इंटरसेक्शन बी डैश मतलब जो आपका ए इंटरसेक्शन बी निकल गया है वो आपको सिर्फ यूनिवर्सल सेट में हटाना है और बाकी बचे हुए यहाँ पर आ जाएंगे, ए इंटरसेक्शन बी डैश में आ जाएंगे, बराबर है। वैसे ही आगे बढ़ो। अभी देखो चलो क्या है, A union B, A union B क्या है आ जाएगा, ये वाला ब्रैकेट, ये वाला ब्रैकेट पूरा और ये वाला ब्रैकेट पूरा, ये हमें लिखना है, ठीक है। रिपीट नंबर नहीं लिखना, वो सिर्फ दोनों ब्रैकेट को ज्वाइन करके लिख लेना है। फिर आपका जो ये ब्रैकेट मिलेगा ये आपको सिर्फ मतलब जैसे 1 1, ये 11 11 13 13, ये 8 5 10 उसके बाद 11 आ गया और ये 15, मतलब बच्चे कौन से बच्चों यहाँ पर एक 3 बचा, एक 9 बचा और एक 12 बचा। ये आपकी कहाँ पर आ जाएंगे, ये आपके यहाँ पर आ जाएंगे 3, 9 और 12। समझ गए? सिर्फ हमें सिर्फ यहाँ पर संभाल के लिखना है कि हमारे आंसर हमें संभाल कर लिखना है सिर्फ, अच्छे से देखो। फिर ए इंटरसेक्शन बी डैश का भी निकालना है और ए यूनियन बी डैश का भी निकालना है आपको, धीरे धीरे करके सारे निकालना है, ठीक है। वैसे ही हमें ये भी वेरीफाई करना है, ये वाला जो आपको दिया है, ये वाला पॉइंट आपको जो दिया है बच्चों, ये भी आपको निकालना है, फाइंड करना है। कैसे करोगे, ये जो आपकी लेफ्ट हैंड साइड है किसी सेट का, ये निकाल के देखोगे, कंसिडर कर लो ये ए बी है यहाँ पर दिया है, ये पहले लेफ्ट हैंड साइड निकालो और राइट हैंड साइड निकालो और देखो दोनों की एक एक ये करेक्ट है क्या और दोनों एक दूसरे के बराबर है क्या, ये देखो, ठीक है। वैसे ही ये भी आपको खुद ही सॉल्व करना है, ठीक है। ये खुद ही सॉल्व करो और अगर आपका ये वेरीफाई होता है तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताना ज़रूर कि आपका आ गया करके, ठीक है, ओके। और एक और एक्टिविटी दी है आपको, आपको क्या करना है, इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करनी है 20 फैमिलीज़ की आपके पास वाले, कि कितने लोग न्यूज़ मराठी पे न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, कुछ इंग्लिश पढ़ते हैं, या दोनों पढ़ते हैं, या दोनों में से कोई भी नहीं पढ़ता, ये आपको क्या करना है, पता लगाना है, ठीक है। तो चलो अभी यहाँ पर आपका problem set कौन सा खत्म हो गया बच्चों, यहाँ पर आपका problem set 1 chapter set ये वाला खत्म हो गया पूरा। अभी हम नेक्स्ट लेक्चर में कब मिलेंगे, नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग मिलेंगे हमारे चैप्टर सेकंड के साथ, ठीक है। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। अगर पसंद आया होगा तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलना और कमेंट भी मत करना भूलना, क्योंकि अगर आपको कोई डाउट होगा तो आप लोग अपना कमेंट ज़रूर दीजिए कि हमें ये नहीं समझ में आया, मैं उसको फिर अच्छे से समझा दूंगी, ठीक है। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।